नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में यातायात चिन्ह के बारे में बताएँगे और इसके जो प्रश्न हैं आपके यूपीएसआई एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनको अच्छे से आप देख लीजिए ताकि आपका प्रश्न अगर यातायात चिन्ह से आए तो गलत ना हो पाए। यहाँ पर देखिए सिंबल हमारे बने हुए हैं और यहाँ पर इसका मतलब रुकिए, रास्ता दीजिए, प्रवेश निषेध है, आ, आने वाले यातायात, ये सब लिखे हुए हैं। आप सिंबल देख सकते हैं पूरे इस तरीके से बने हुए हैं। अब इनको हम बारी बारी से एक्सप्लेन कर देते हैं आपको अच्छे से ताकि क्लियर हो जाए कि इसका क्या मतलब होता है। देखिए यहाँ पर अगर सिंबल इस तरीके का दिखेगा आपको तो इसका मतलब होता है स्टॉप, यानी रुकिए। यह चिन्ह सबसे महत्वपूर्ण और प्रमुख सड़क चिन्हों में से एक होता है। यह चिन्ह दर्शाता है कि ड्राइवर वाहन को तत्काल रोक दे। आमतौर पर पुलिस यातायात और पथ कर प्रशासन इस चिन्ह को जाँच चौकियों पर लगा देते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब जब भी आपको सिंबल दिखे तो समझ जाइए खतरा है, रुक जाइए, स्टॉप। आगे बढ़ते हैं। देखो इस, इस तरीके का सिंबल बन के अगर आपके सामने दिखता है, ठीक है ना, ट्रायंगल है, इस तरीके से उल्टा बना हुआ है। अगर ये सिंबल आपको दिखता है तो इसका मतलब होता है रास्ता दीजिए, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होता है, रास्ता दीजिए, ठीक है ना। अन्य वाहनों को रास्ता देने का निर्देश देता है कि रास्ता दीजिए, ठीक है ना। चलिए, इस चिन्ह का प्रयोग गोल चक्कर पर किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए इसका क्या मतलब होता है। देखो ये जो बना हुआ है ना, ये जो अगर सर्कल के अंदर ये कटिंग ऐसे काट दे तो समझ जाइए कि प्रवेश जो है मतलब वर्जित है, इसका मतलब ये होता है। तो सीधे लिखा हुआ है यानी जाना जो है क्या वर्जित है, तो आप कहेंगे नो एंट्री। अगर इसे सिंबल अगर आपको बन जाए, एरो बना हो, कटा हो, तो समझ जाइए कि प्रवेश निषेध है, यानी नो एंट्री का बताया जा रहा है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए इस तरह सिंबल अगर आपको दिख जाता है तो इसका क्या मतलब होता है। देखो यहाँ पर इस तरह सिंबल अगर आपको दिखता है तो इसका मतलब ये होता है आने वाले यातायात को प्राथमिकता दें, यानी जो वाहन आ रहे हैं उनको प्राथमिकता दें, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर आने वाले, एक देखो रेड कलर का है, एक ब्लैक कलर का है, इस तरीके से बना हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब है आने वाले, यहाँ पर चौड़ा बना हुआ है ना, देखो लिखा हुआ है सड़क के प्रवेश में यह संकेत दर्शाता है कि सामने से आने वाले यातायात को प्राथमिकता प्राथमिकता दी जानी चाहिए। सड़क के एक सकरे भाग पर जहाँ से आने वाले और जाने वाले यातायात का एक साथ निकल पाना कठिन या असंभव हो, वहाँ पर इस तरीके का सिंबल यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखो यहाँ पर इसका क्या मतलब होता है। यहाँ पर देखो इसका मतलब है कि एक मोटरसाइकिल वाला बना है और ये कार है, है ना। तो यहाँ पर देखो सब सभी प्रकार के सभी प्रकार के मोटर वाहनों क्या आना मना, यहाँ बीच से कटिंग है ना। अगर ये साइन के अगर इधर होता तब तो आना था, लेकिन यहाँ पर कटिंग के अगर यहाँ बीच में अगर कोई सिंबल थोड़ा सा भी बन जाता है तो इसका मतलब होता है आना क्या है, मना है, ठीक है। अब आगे हम बढ़ते हैं। इसका मतलब होता है देखो आपको सामने साफ साफ दिख रहा है ट्रक बना हुआ है और इसके बीच की लाइन से क्रॉस हो रहा है, तो इसका मतलब ट्रकों का आना क्या है, मना है। आप कर लेंगे इस तरीके के आएँगे ऑप्शन देखें तो आपको ऐसे पहचानना होगा। चलो अब हम आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, बैलगाड़ी और हाथ ठेलों का आना मना हुआ है। देखो हाथ ठेला लिए या बैलगाड़ी, यहाँ पर भी इसके लाइन पे आ रहा है, इसका मतलब यह भी क्या है, आना मना, इसका मतलब ये हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बैलगाड़ी या बैलगाड़ी का आना मना हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए तांगा चलते हैं, तांगा टाइप बना हुआ है ना, इसका मतलब तांगों का आना क्या है, मना है, ये भी आप कर लेंगे।
चलो यहाँ पर देखिए सब मना वाले हैं, यहाँ पर सब क्या मना करने वाले हैं। देखो यहाँ पर बना हुआ है हाथ ठेलों का क्या है, मना है, दोनों बने होंगे तो दोनों हो जाएंगे, बैलगाड़ी और हाथ ठेले अगर आते हैं। तो यहाँ पर साफ साफ साइकिल बनी है, इसका मतलब साइकिल का क्या है, आना मना है, बीच में बना हुआ है ना, यहाँ पर जो लाइन बनी होती है मना होता है बीच में। आगे देखो इसका मतलब होता है कि पदयात्रियों का आना मना है। देखो पैदल व्यक्ति चल रहा है, इसके बीच में आ रहा है, तो इसका मतलब ये भी क्या है, मना है। अब देखो ये अच्छा प्रश्न है, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है इस तरीके से सिंबल है, फिर ऐसे मुड़ गया है, इसका ये मतलब हुआ कि दाएं ना मुड़े, यानी दाएं मुड़ना क्या है, मना है। दाएं आपका मुड़ेंगे ना, इस तरीके से दाएं होता है, तो ये दायां मुड़ना क्या है, मना है, यानी बीच में जा रहा है, इसका मतलब मना है। ऑप्शन नंबर जो भी रहेगा इस तरीके से आपको करना है। अब यहाँ पर देखो ये दायां था, अब इधर हम कैसे मुड़ रहे हैं, बाएं, यानी बाएं मुड़ना क्या है, मना है। अब ये मान लो बाएं, बाएं क्या है, बाएं वाला हो जाएगा, इसका बाएं मुड़ना मना है, यानी बीच से जा रहा है ना, जहाँ भी साइन दिख जाए समझो मना होने के लिए बताता है। अब यहाँ पर देखो इसका मतलब वापस यू टर्न, वापस यू टर्न क्या है, मना है। इस सिग्नल का मतलब होगा वापस मुड़ना, यू टर्न क्या है, मना है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर भी देखो इसमें कहीं ना कहीं टच हो रहा है दोनों में, तो लिखा हुआ है ओवरटेकिंग। ओवरटेकिंग समझते हैं ना, आगे निकलना मना है, किसी को ओवरटेक करके आप आगे निकलना मना है, इस सिंबल का मतलब ये होता है। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो हार्न, हार्न बजाना क्या है, मना है, यहाँ पर हार्न बजाना मना है। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है दो मीटर लिखा हुआ है ना, यानी चौड़ाई को रिप्रेजेंट कर रहा है ये सब। ये देखो चौड़ाई अगर ऐसे होता तब ये लंबाई होती है, ये चौड़ाई को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी चौड़ाई सीमा बता रहा है, बस चौड़ाई सीमा वाला डायग्राम आपका हो गया। अब देखो यहाँ पर ऊंचाई बताएगा, ऊपर है ना ये ऊंचाई, ऊंचाई ऐसे होती है और चौड़ाई ऐसे करेंगे, ठीक है। तो ऊंचाई के लिए है ना, तो यहाँ पर ऊंचाई सीमा को बता रहा है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो ये आपका लंबाई सीमा, देखो साफ साफ लिखा है ना, मीटर में लिखा हुआ, मीटर में लंबाई होती है, तो ये आपको लंबाई सीमा बता रहा है, ठीक है ना, ये लंबाई हो गया। इस तरीके लंबाई, ऊंचाई, चौड़ाई से भी हमारे प्रश्न बन जाते हैं। अब देखो यहाँ पर टी लिखा हुआ, टी का मतलब होता है टन, ठीक है ना। जैसे मान लो यहाँ पर लिखा हुआ है भार सीमा, यानी पाँच टन तक इसमें भार सीमा तक है इसमें, तो वो लिखा हुआ है। यह सड़क चिन्ह उस वाहन की भार सीमा के बारे में बताता है जो सड़क पर आगे जा सकते हैं, मतलब ये इंगित करता है कि पाँच टन से अधिक भार का वाहन सड़क पर आगे नहीं जा सकता है, ठीक है ना। ये बताता है कि पाँच टन से अगर अधिक का तो नहीं जा सकता, इससे कम का होगा तभी, क्योंकि वहाँ हो सकता है पुल वगैरह है या कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जहाँ पर ये सह ना पाए, ये इंडिकेट करने के लिए बना दिया जाता है, ठीक है, मतलब टन होता है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसका मतलब एक्सल भार सीमा, एक्सल भार सीमा, ठीक है ना। तो आमतौर पर किसी पुल से पहले यह चिन्ह लगाया जाता है, पुल से पहले लगाया जाता है और यह पुल की वहन क्षमता को दर्शाता है। इस चिन्ह की भार सीमा कितनी है, चार टन है, और सिर्फ चार टन या उससे कम एक्सल भार वाले वाहन पुल से क्या गुजर। जब देखो ये पुल टाइप का बना हुआ है ना, यानी पुल से पहले, यानी पुल से पहले आपको ये एक्सल भार सीमा के लिए बताएगा, ठीक है ना, एक्सल भार सीमा। आगे बढ़ते हैं, देखो ये तो आप सब जानते ही होंगे, स्पीड को बताता है पचास किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड चलाई है ना, गति सीमा, यानी इस तरीके का अगर सिंबल बना हो तो यहाँ पर पचास लिखा हुआ है, वो गति सीमा को बताएगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है इस तरीके से सिंबल बना हो, बीच में ऐसे कटा हो, तो इसका मतलब होता है गाड़ी खड़ी करना मना है, ठीक है ना, इस तरीके का होता है, गाड़ी खड़ी करना मना है, पार्किंग के लिए नहीं होता है वहाँ पे, इस तरीके का सिंबल बना होगा आपको।
देखो लिखा हुआ है, बड़े शहरों में यह चिन्ह अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। यह निर्धारित क्षेत्र में किसी भी वाहन को खड़ा करने को निषिद्ध करता है, मतलब नहीं खड़ा कर सकते। इस क्षेत्र में खड़े किए गए किसी भी वाहन को उठा उठाकर ले जाया जाएगा और वाहन के मालिक ड्राइवर के खिलाफ दंडनीय कार्रवाई की जा सकती है ना। तो ये जब भी कहीं बना मिले समझ जाओ गाड़ी खड़ी करना क्या है, मना है। देखो जब इस तरीके का बना हो, अभी तो इस तरीके से था, ये मना था, अब ऐसे बन गया है तो गाड़ी रोकना या खड़े करना दोनों क्या इसमें मना है। गाड़ी रोकना या खड़े करना दोनों क्या है मना। आप गाड़ी रोक भी नहीं सकते हैं और रोकने के बाद खड़ी भी नहीं कर सकते, है ना, दोनों चीज़ें होंगी इसमें, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, गाड़ी रोकना और खड़ा कर, खड़े करने पे दुर्घटनाएँ हो सकती हैं, इसलिए सिंबल आपके सामने इसे बना के देगा, तो पूछेगा तो आप बता दीजिएगा। ये वाला देखिए, ये वाला आपको बताएगा कि यहाँ पर देखो ये बाएँ की तरफ कह रहा है ना, तो ये इसका मतलब बाएँ मुड़ना क्या है, अनिवार्य है, ठीक है ना। बाएँ मुड़ना क्या है, अनिवार्य है। जब इस तरीके सिंबल बना हो तो समझ जाओ कि बाएँ मुड़ना क्या है, अनिवार्य है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ऊपर की तरफ है ना, तो आगे चलना क्या है, अनिवार्य है, यानी अनिवार्य लिए हो गया, ये भी कंपलसरी है। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो सिंबल हम बना हुआ है आगे लिखा हुआ है, इस तरीके बना हो तो यहाँ पर देखो पहले तो आगे आपको चलना है, फिर आपको बाएँ मुड़ना है, यानी आगे चलकर, सॉरी दाएँ, ये इधर दाएँ होगा ना, इधर बाएँ होता है, तो दाएँ, तो आगे चलकर, ठीक है ना, आगे चलकर दाएँ मुड़ना क्या है, अनिवार्य है। आपको आगे चलना है फिर दाएँ मुड़ना अनिवार्य होगा। आगे बढ़ते हैं, देखो इसका क्या मतलब है, आगे चलना, देखो ये पेपर में पूछा गया है, आगे चलना और या दाएँ मुड़ना, ठीक है ना, दोनों क्या है, अनिवार्य है। आगे चलना या, या तो आगे चलो या तो दाएँ मुड़ जाओ, तो दोनों के दोनों क्या होंगे, अनिवार्य होंगे। अब यहाँ पर देखो ये तो आपको दिख ही रहा होगा, आगे चलना है और ये इधर कैसे आ गया, बाएँ, यानी बाएँ मुड़ना अनिवार्य है। आगे चलना या बाएँ मुड़ना अनिवार्य है। यहाँ पर देखो बाएँ रहकर चलना अनिवार्य है, यानी यहाँ पर देखो ये बाएँ, बाएँ रहकर चलना क्या है, अनिवार्य। जब इस तरीके सिंबल बना हो तो इसका क्या मतलब होगा, बाएँ रहकर चलना अनिवार्य है। देखो लिखा हुआ है, यह चिन्ह निर्देश देता है कि यातायात के सुगम प्रवाह के लिए ड्राइवर बाएँ रहकर गाड़ी चलाए, बाएँ रहकर गाड़ी चलाए, और मुख्यतः उन सड़कों पर लगाया जाए बीच में विभाजित डिवाइडर नहीं होता है, ठीक है ना, और उसी सड़क पर दो तरफा यातायात प्रवाह रहता है, मतलब जहाँ डिवाइडर नहीं होता है ना तो वहाँ पर बाएँ तरफ के चलाने के लिए बोला जाता है, बाएँ चलाएँ, ठीक है ना। चलो समझ गए होंगे। यहाँ पर देखो साइकिल मार्ग है, ये जिस तरीके बना होना अनिवार्य साइकिल मार्ग, यानी इस तरीके बना हो तो वो सिर्फ साइकिल के संचालन के लिए होता है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। और किसी अन्य वाहन का संचालन क्या होगा, प्रतिबंधित होगा, सिर्फ साइकिल जा सकती है। चलो साइकिल वाला होगा। अब देखो अभी वाले में पहले जो क्वेश्चन था उसमें ऐसे कटा रहता था, है ना, अब यहाँ पर नहीं कटा है तो इसका मतलब हार्न बजाना क्या है, अनिवार्य है। हार्न बजाना अनिवार्य है, अगर कटा रहता तो फिर हार्न बजाना मना हो जाता। यहाँ पर अनिवार्य जो है न्यूनतम गति को बताएगा कितनी है, यानी तीस, तीस की स्पीड से आप जा सकते हैं, न्यूनतम के लिए बताएगा, ठीक है ना। चलिए ये चिन्ह अगर लगा हो तो समझ जाइएगा तीस की स्पीड से बात की जा रही है। चलो आगे हम बढ़ते हैं। रोक समाप्ति चिन्ह, ये वाला सिंबल अगर आपको दिखता है तो यहाँ पर अभी हमने बताया था रोक, रोकने के लिए ये सिंबल यूज किया जाता है, सिंपल था। चलो उम्मीद है समझ गए होंगे। अब यहाँ पर कुछ हमारे पास सिंबल इस तरीके के भी पूछ लिए जाते हैं, इनको भी अच्छे से हम पहले एक्सप्लेन कर देते हैं तेजी से। देखो इसका मतलब दाएँ मोड़ है, यानी घुमावदार है ना इस तरीके से, इसका मतलब होगा दाएँ मोड़ है, ये दाएँ मोड़ के लिए बताएगा। यहाँ ये बाएँ मोड़ के लिए बता रहा है, ये वाला देखो, यहाँ पर आपका होगा दाहिना घुमावदार मोड़, यानी दाहिना घुमावदार कैसा है, ये मोड़ है, ये वाला बताएगा। ये बाएँ घुमावदार मोड़ हो जाएगा, ये वाला कौन सा हो जाएगा, बाएँ, ये वाला देखो, ये वाला पेपर में पूछा गया था। पहले देखो यहाँ पर आपको दाहिने मुड़ के फिर सीधे चलना है, यानी दाएँ मुड़कर फिर आगे आपको चलना है, इस तरीके होता है। एक इसी में आता है बाएँ मुड़कर आगे चलना, देखो ये वाला है, ये वाला सिंबल आपको दिख रहा है ना। अब देखो पहले वाला उधर का था, अब ये इधर को ऐसे, तो पहले बाएँ मुड़कर फिर क्या है आपको आगे चलना है। ये देखो खड़ी चढ़ाई, खड़ी चढ़ाई, चढ़ाई नहीं हो रही, देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये चिन्ह तभी दर्शाया जाता है खड़ी चढ़ाई है एवं ड्राइवर की खड़ी चढ़ाई के लिए तैयार हो जाए, है ना, मतलब चढ़ाई जब भी ऊंचाई की जगह होता है ना तब ये चिन्ह बनाया जाता है, खड़ी चढ़ाई। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ढलान है यानी उतर रहे हैं, मतलब पहले चढ़ेंगे तो फिर उतरेंगे ना, तो यहाँ पर सीढ़ी ढलान की तो आप पहचान लेंगे, सिंपल होते हैं। चलो ये वाला भी देखो प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो इसका मतलब आगे देखो यहाँ चौड़ा है लेकिन आगे क्या सकरा है, इसका मतलब आगे रास्ता कैसा है, सकरा है, इसका सिंबल का मतलब होगा। यहाँ पर देखो इसका मतलब देखो यहाँ पहले सकरा था फिर आगे चौड़ा है ना, तो अब आप कहेंगे आगे रास्ता कैसा है, चौड़ा है, ये भी आप कर लेंगे। यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर इस तरीके बना हो तो यहाँ पर देखो पहले चौड़ा था फिर भी चौड़ा बीच में है, इसको इसका मतलब होता है सकरा पुल है। कैसा पुल है, सकरा पुल है, ये सकरा पुल है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर इसे सिंबल बना होगा तो इसका मतलब होता है फिसलन भरी सड़क, ठीक है ना, फिसलन भरी सड़क को दर्शाएगा, जिससे पानी वगैरह बरस जाता है, तेल पड़ा हुआ है या इस तरीके का होता है ना, दुर्घटना होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है, तो इस तरीके का सिंबल यूज किया जाता है फिसलन भरी सड़क के लिए। अगला देखिए लिखा हुआ है बिखरी बजरी, यहाँ पर अगर इसे सिंबल बना होगा तो इसका क्या मतलब होगा कि यहाँ पर बजरी जो है बिखरी हुई पड़ी हुई है। ये वहाँ पर देखिए साइकिल क्रॉसिंग, अगर आपको इस तरीके का सिंबल बन के आ जाए, बीच में साइकिल बना हो, तो इसका ये मतलब होता है कि क्रॉसिंग यानी साइकिल की क्रॉसिंग, ठीक है ना, चौराहे पर इस तरीके यूज होता है, ठीक है, और साइकिल के लिए पथ निरंतर प्रयोग करते रहते हैं, तो वहीं पर साइकिल क्या है, क्रॉसिंग, ठीक है। हाँ, इसका मतलब देखो जो भी गाड़ी चला रहे हैं ड्राइवर को सावधानी पूर्वक चौराहे को पार करना चाहिए ताकि साइकिल सवार सुरक्षित ढंग से मुख्य सड़क पर पार कर सकें, यानी साइकिल वाले अगर निकल रहे हैं, ठीक है, साइकिल को होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पैदल क्रॉसिंग है, पैदल क्रॉसिंग समझते हैं, पदयात्री यातायात का बादशाह होता है। यह चिन्ह ड्राइवर को आगाह करता है कि वाहन की गति धीमी कर दें, उसे रोक दें और पदयात्रियों को रास्ता पार करने दें। सड़क का एक भाग सफ़ेद पट्टी के रूप में चिन्हित किया जाता है जिसे जेब्रा क्रॉसिंग के नाम जाना जाता है, और सड़क के जेब्रा क्रॉसिंग पर पदयात्रियों का पहला अधिकार होता है। देखिए जो पदयात्रा आपने देखा होगा बना नहीं रहता व्हाइट कलर का पट्टी, तो उधर पदयात्रा मतलब जो पैदल होता है उन्हीं के लिए होता है, ठीक है, उसी को जेब्रा क्रॉसिंग भी कहते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे स्कूल है, आप देखो यहाँ पर बच्चे बने हुए हैं, बैग लेके जा रहे हैं, तो इसका सीधे से मतलब है कि आगे किस लिए जा रहे हैं, स्कूल है। यहाँ पर यातायात ये ट्रैफिक सिग्नल को बता रहा है, सिग्नल देखें ना, रेड है, पीला है, ग्रीन है, खतरा है, हरे में बिल्कुल आगे बढ़िए, रुक जाइए, है ना, इसे सिंबल होता है। पीले में खतरा, ये सब सिंबल जानते ही होंगे, हरा मतलब रास्ता साफ है, चलते रहो। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर पशु बना हुआ है तो यहाँ पशु के लिए लिख देंगे, बस कोई दिक्कत नहीं है।
मतलब ये सिंबल जब बना हो तो आप समझ जाइए कि आप गाड़ी चला रहे हैं तो हो सकता है आगे पशु वगैरह मिल जाए तो उससे आपको बड़ा सावधानी से देख के चलना है। ये नौका से आपको दिख ही रहा है। और ये पत्थर लुढ़कने की संभावना, जब इस तरीके से सिंबल बना हो तो इसका मतलब होगा कि पत्थर क्या है, लुढ़कने की संभावना है, ठीक है ना। अब मान लीजिए आप पत्थर चट्टाने में अगर चल रहे हैं तो वहाँ पर दुर्घटना से बचने के लिए ड्राइवर को सावधान किया जाता है कि पत्थर लुढ़क सकते हैं, इस तरीके की पॉसिबिलिटी हो सकती है। ये वाला देखिए खतरनाक गहराई, यानी ये वाला जो सिंबल आपको बताएगा वो खतरनाक गहराई को बताएगा। और यहाँ पर देखिए उभार या उबड़ खाबड़ सड़क है, जब भी सड़क उबड़ खाबड़ होती है ना तो इस तरीके से सिंबल बनाएगा, तो आपको गाड़ी धीमे करके चलाना होगा। यहाँ पर देखिए आगे अवरोध है, इसका मतलब होता है आगे क्या है, अवरोध है, ये वाला सिंबल होता है, इस तरीके से देख लीजिए बना होगा। यहाँ पर देखिए मध्य पट्टी में अंतर है, मध्य पट्टी में क्या है, यहाँ पर अंतर है, ये हो जाएगा। देखो जब भी इस तरीके सिंबल बना हो, इस तरीके का सिंबल बना हो और यहाँ पर ऐसे क्रॉस बना हो तो ये हमेशा चौराहा को रिप्रेजेंट करता है। किसका, चौराहा, ठीक है ना। चलिए क्रॉसिंग चौराहा, चौराहा समझते हैं ना, चार रास्ते मिलते हैं वहाँ पे, तो दोनों तरफ से रास्ते होते हैं, इधर से भी देखो ऐसे बना नहीं, आपको नहीं दिख रहा, ये रास्ता है, ये रास्ता है, ये क्या चौराहा ही तो होता है, सिंपल है। यहाँ पर देखिए बाईं ओर क्या है, पास सड़क है, यानी यहाँ पर संकेत जो है मार्ग देने वाले संकेतों के समूह से या संकेत विशिष्ट दर्शाता है कि बाईं ओर साइड क्या है, सड़क है, ठीक है ना। चलिए बाईं ओर पीछे की यानी सड़क है, इसका मतलब ये होता है। आगे बढ़ते हैं, ये दाईं ओर पास सड़क के बारे में बताया, उधर इधर देखो, ये देखो पहले समझ लो, ये इधर था तो बाईं ओर, इधर है तो दाईं ओर। ये वाला आपका बताएगा वाई इंटरसेक्शन, यानी वाई सड़क संगम। इस तरीके के आपने सड़क देखा होगा कि ऐसे जाके फिर ऐसे हो जाते हैं, है ना। तो ये क्या है, वाई सड़क संगम। यहाँ पर देखिए वाई सड़क संगम, ये कौन सा था, वाई सड़क संगम ये भी है और ये भी हमारा वाई सड़क संगम होगा, दोनों होंगे, याद रखिएगा। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर टी अगर बना हो, इस तरीके से रास्ता बना होता है तो इसे क्या बोलते हैं, तिराहा नहीं बोलते हो, यही होता है तिराहा। टी इंटरसेक्शन, तीन रास्ते होंगे तिराहा, चार रास्ते होंगे चौराहा। ये वाला देखिए विषम सड़क संगम, विषम सड़क संगम मतलब इधर भी और इधर भी, विषम, इधर जाके इधर फिर इधर, विषम सड़क मंगल, ठीक है ना। चलो चलिए आगे बढ़ते हैं, विषम सड़क संगम याद रखिएगा। और ये भी आपका होगा विषम सड़क संगम, दोनों तो एक ही जैसे हैं, कोई विशेष इसमें अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा अंतर है, तो याद रखिएगा विषम सड़क संगम। यहाँ पर गोल चक्कर को बताएगा, गोल चक्कर है। ये वाला आपको बताएगा रक्षित समापर क्रॉसिंग, रक्षित समापार क्रॉसिंग को बताएगा ये, ठीक है ना, क्रॉसिंग के बारे में बताएगा। मानव रहित समपार, यहाँ पर आपको बताएगा मानव रहित, देखो यहाँ पर रक्षित समपार क्रॉसिंग था, लेकिन यहाँ पर क्या है, मानव रहित, है ना, यहाँ पर कैसा है, मानव रहित। ये सब सिंबल याद रखना है आपको। यहाँ पर घाट या नदी के किनारा है, इसका मतलब ये सिंबल अगर आपको दिखे तो समझ जाइए कि सड़क पर घाट या नदी के किनारे की ओर जा रही है, चालक को सावधान हो जाना चाहिए और सावधानी पूर्वक गाड़ी चलाना चाहिए। समझ गए होंगे। आगे हम बढ़ते हैं, आदमी काम कर रहे हैं, इसका मतलब जब भी एक आदमी हथौड़ा लिए, आप देख रहे हैं ना, फावड़ा फावड़ा लिए काम काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब आदमी क्या काम कर रहे हैं।
तो इस तरीके से दोस्तों जो आपके सिंबल थे वो हमने आपको कंप्लीट करा दिए और इसी तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे परीक्षाओं में, तो आप ऐसे ही कर लीजिएगा, थोड़ा देख लीजिएगा और अच्छे से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। आप वीडियो दोस्तों, धन्यवाद।